Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम SBI PO Mains में पूछे गए General Awareness के क्वेश्चंस देखने वाले हैं। ये क्वेश्चंस आप ही लोगों द्वारा हमें दिए गए हैं। हो सकता है कि लैंग्वेज थोड़ा चेंज हो या फिर क्वेश्चन किसी और तरीके से पूछा गया हो, पर आपको एक बेसिक आइडिया ज़रूर मिल जाएगा कि क्वेश्चन किस टॉपिक से पूछा गया था और किस तरह से पूछा गया था। तो जो भी क्वेश्चंस हमारे पास अब तक आ पाए हैं वो क्वेश्चंस हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं। इसका दूसरा पार्ट भी ले आएंगे अगर हमारे पास और भी क्वेश्चंस आते हैं। और साथ ही आप टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, उस पर हमने शेयर किया है, अपनी पीडीएफ्स के स्क्रीनशॉट शेयर किए हैं जो कि आपके इस एग्ज़ाम के लिए हेल्पफुल रहे हैं। तो चलिए फिर देखते हैं क्वेश्चंस को। देखिए, एक क्वेश्चन पूछा गया था IMPS। पहले तो बात यह है कि आपको इसकी फुल फॉर्म भी याद होनी चाहिए, कभी-कभी फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं। तो इमीडिएट पेमेंट सर्विस लिमिटेड, ठीक है, केवल IMPS immediate payment service. तो देखिए इसकी ट्रांजैक्शन, मैक्सिमम ट्रांजैक्शन लिमिट पूछी गई थी। तो पहले दो लाख रुपये हुआ, दो लाख रुपये हुआ करती थी, अब इसको बढ़ाकर पाँच लाख रुपये कर दिया गया था। तो यही पूछा था कि जो इसकी रिवाइज्ड लिमिट है ये कितनी है, तो आंसर है इसका फाइव लाख रुपीज़। फिर उसके बाद पूछा गया कि बैंक ऑफ बड़ौदा से क्वेश्चन पूछा गया था कि बैंक ऑफ बड़ौदा में कौन सा बैंक मर्ज हुआ 2019 में। तो देखिए विजय बैंक और देना बैंक ये दोनों ही मर्ज हुए थे बैंक ऑफ बड़ौदा में। तो इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन था। एक क्वेश्चन था आपका कि जियो पेमेंट बैंक जो है इसमें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की कितने स्टेक हैं, तो 30% स्टेक यहाँ पर एसबीआई के जियो पेमेंट बैंक में है। फिर एक क्वेश्चन आपका यहाँ से बुकर प्राइज से आया था। तो देखिए मैं पूरा आपको स्टेटमेंट पढ़ देता हूँ, क्वेश्चन किस तरह से पूछा गया था ये मुझको नहीं मालूम, पर इस टॉपिक से क्वेश्चन आया था। तो देखिए साउथ अफ्रीकन राइटर हैं डेमन गैलगुट, तो इन्हें बुकर प्राइज फॉर फिक्शन मिला है इनके नोवेल the promise के लिए। नेक्स्ट है हमारे पास, देखिए इंडियन आर्किटेक्ट हैं बालकृष्ण दोषी, इनको रॉयल गोल्ड मेडल 2022 मिला है, जो कि यूनाइटेड किंगडम का हाईएस्ट ऑनर है। किस फील्ड में? आर्किटेक्चर के फील्ड में। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था। उसके बाद पूछा गया जो इंडियन मॉडल हैं हरनाज संधू, तो हम सभी जानते हैं मिस यूनिवर्स बनी है एलेट इजराइल, यहाँ पर ये पूरा आपका प्रोग्राम हुआ। तो कौन से नंबर की मिस यूनिवर्स बनी? तो सत्तरवें नंबर की, सेवनटीथ मिस यूनिवर्स ने बनी है। नेक्स्ट था कि ऑल इन एन ऑटोबायोग्राफी, तो ये किसके द्वारा लिखी गई है? ये बिली जीन किंग के द्वारा लिखी गई है। I hope question इसी तरह से रहा होगा ये क्वेश्चन। उसके बाद पूछा गया कि एलन मस्क को person of the year 2021 person of the year किस मैगजीन ने घोषित किया है। इसी तरह से मुझको बताया था कि ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था, तो आंसर है इसमें टाइम मैगजीन। फिर एक चैंपियंस पोर्टल से संबंधित कोई क्वेश्चन आया था, तो मैं आपको बता देता हूँ, ये ministry of micro small and medium enterprises द्वारा लॉन्च किया गया था चैंपियंस पोर्टल।
उसके बाद एक क्वेश्चन पूछा गया कि जो डिलीवरी स्टार्टअप है ग्रोफर्स, इसने अपने आप को रीब्रांडेड किया है, तो क्या किस नाम से अब रीब्रांडेड किया है, तो ब्लिंकिट इसका नाम है। उसके बाद पूछा गया था, देखिए हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने centralised receipt and processing centre CRPC को सेटअप किया है चंडीगढ़ में। तो कहाँ पर सेटअप किया है, या तो इस तरह से पूछा गया था या फिर सीआरपीसी की फुल फॉर्म पूछी गई थी, इस तरह से कोई ये क्वेश्चन था, तो ये कवर किया हुआ है हमने। उसके बाद ओमिक्रॉन से संबंधित पूछा था कि कौन सा ग्रीक अल्फ़ाबेट है, तो फिफ्टींथ ग्रीक अल्फ़ाबेट है। देखिए यदि आप हमारे साथ टेलीग्राम पे जुड़े हुए हैं तो आपको फ़ायदा यही रहेगा, हम वहाँ पर कई सारी इमेजेस आपके साथ शेयर करते रहते हैं। तो ये ओमिक्रॉन वाली पूरा चार्ट आपके साथ हमने शेयर किया था, वहाँ पर आपके साथ डिस्क्रिप्शन में लिख कर दिया था बाकायदा कि फिफ्टींथ ग्रीक अल्फ़ाबेट है ये, ठीक है, और लिखा भी था कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो देखिए ये क्वेश्चन आपका यहाँ पर पूछ भी लिया गया, इसलिए आप टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लीजिए हमारे Current Affairs Funda को। उसके बाद पूछा गया था पब्लिक सेक्टर बैंक्स, इसकी कितनी ब्रांचेस हैं, तो देखिए पिचासी हज़ार एक सौ छियासठ ब्रांचेस हैं, जबकि प्राइवेट सेक्टर जो बैंक्स हैं इनकी ब्रांचेस हैं चौंतीस हज़ार पाँच सौ सोलह। एक क्वेश्चन पूछा गया कि भारती एयरटेल ने Airtel India startup innovation challenge किसके साथ पार्टनरशिप में लॉन्च किया, तो ये इन्वेस्ट इंडिया के साथ पार्टनरशिप में लॉन्च किया गया। इसी तरह के क्वेश्चन ही रहा होगा। उसके बाद फिर हैदरपुर वेटलैंड से संबंधित कोई क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन क्या पूछा गया था ये तो नहीं एग्जैक्ट मालूम मुझको, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ किस लिए ये न्यूज़ में रहा था। देखिए इसको रामसर साइट जो है का दर्जा दिया गया है, तो ये भारत की फोर्टी सेवन्थ रामसर साइट बन गई है, उत्तर प्रदेश की नाइन्थ बन गई है और इंटरनेशनली चौबीस सौ तिरसठवीं रामसर साइट बनी है, तो उत्तर प्रदेश में है ये। उसके बाद seventh schedule of the Indian constitution से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया, तो आर्टिकल 246 इससे संबंधित है और इसमें जो यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट, ये सभी लिस्ट इसमें मेंशन है। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि जो वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट 2022 है इसमें मोस्ट अनइक्वल रीजन कौन सा है वर्ल्ड का, तो यह है मीना, यानी कि Middle East and North Africa. एक क्वेश्चन आपका नेशनल कमीशन फॉर विमेन से पूछा गया था कि इन्होंने कौन सा कैंपेन हाल ही में लॉन्च किया है विमेन लीडरशिप को जो है आ, मतलब आगे ले जाने के लिए, आ, तो आंसर है इसका सीज अ चेंज मेकर। यही क्वेश्चन रहा होगा क्योंकि इसी तरह का क्वेश्चन हमको मिला है आप लोगों से कि ऐसा कुछ क्वेश्चन पूछा गया था, तो यही है जो आजकल न्यूज़ में रहा था। फिर पूछा गया था thirteenth A S E M Asia Europe meeting S M summit, इसको किसने होस्ट किया, तो इसको कंबोडिया ने होस्ट किया है। ये मैंने आपको इसका थीम भी बताया था कि क्या थीम रहा, strengthening multilateralism for shared growth.
फिर एम एम एफ से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था, टेक्सटाइल से संबंधित, तो मैन मेड फाइबर्स इसकी फुल फॉर्म होती है। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि जो वर्ल्ड चेस चैंपियनशिप है ये किसने जीता, तो ये जीता है मैग्नस कार्लसन ने, और ये नॉर्वे के हैं, कई बार पूछ ली जाती है इनकी कंट्री क्या है। तो देखिए ये क्वेश्चन हमको आपसे मिल पाए हैं, बाकी और कौन-कौन से क्वेश्चन मिले थे वो आप जैसे ही हमको और मिलते हैं या तो आप बता दीजिए कमेंट बॉक्स में, हम उनके लिए भी फिर एक अलग पार्ट लेकर आ जाएंगे। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ और फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। Thank you guys.